अध्याय सत्रा प्राकृत्वास प्राकृतिक आवास हैबिटेट 17.1 प्राकृत्वास से आशे मिनिंग ओफ हैबिटेट हमारी राज्य में जगदलपूर के पास कांगेर नदी के तट पर कुटुमसर गुफा है इस गुफा की छट वह दिवारों से चूना युक्त पानी टपकता है जिससे छट से लटकती और जमीन से उभरती शंकू जैसे विशाल और सुन्दर सनरचनाय बनती है कुटुमसर गुफा आज पास की जमीन से लगभग 35 मीटर नीचे वह एक किलो मीटर से अधिक लंबी है इन परिस्टियों के बावजूद यहां कई प्रकार के जीव पाय जाते है उदारन के लिए चमगादर, कीडे मकोडे मिलिपीड्स, बैक्टेरिया, आधि कुटुमसर गुफा का तापमान साल भर 25 डिग्री सेंटीग्रेट से 32 डिग्री सेंटीग्रेट के बीच रहता है यहां के पानी का तापमान लगभग 22 डिग्री सेंटीग्रेट से 30 डिग्री सेंटीग्रेट के बीच रहता है इसका आर्थ यहा है कि गुफा वा अंदर के पानी के तापमान में अधिक अंतर नहीं होता बरसात के मौसम में यहां प्राया बाढ़ा जाती है गुफा में मचली की एक ऐसी जाती है जो लगबग अंधी है इसकी आँखे बहुत ही छोटी है इसकी लंभाई दो से चार सेंटीमिटर है इस्थानी लोग इसे कानी मचली कहते हैं इस मचली की अनी किसमी पहाडी नदियों में पाए जाती है कुटुमसर गुफा में इसकी एक खास किसमी मिलती है यह यहां के गुफाओं में पाए जाने वाले सूक्ष में जलिये पौधू जन्तू जैसे कीडो गोंगो आदी को खाती है यह मृत जन्तू और पौधो को भी खाती है अता या स्केवेंजर या अप मार्जक की भूमिका भी निभाती है यह मचलिया अकसर मिट्टी के नीचे अपना समय बिताती है वो पानी में सांस लेती है लेकिन समय समय पर पानी की सता पराकर मुँ में हवा भरती है इन मचलियों की आबादी का प्राकरतवास है यहां कुटुमसर के गुफाओं की किन विश्यस्ताओं की बाद की गई है यदि बाढों के साथ ये काणी मचलियां गुफा से बाहर चली जाएं तो कैसे जीवित रहती होंगी ये अपनी मचलियों से कैसे भिन्हें किसी भी परियावरन में रहने योगी सुरक्षित स्थान, तापमान, पानी वह हवा इत्यादी वहां के आजैविक कारक होते हैं। तथा वहां पर भोजन की उपलब्धता वह विभिन प्रजातियों की उपस्तिती आदी जैविक कारक होते हैं। किसी भी प्राकृतवास के आजयविक वजयविक कारक वहां के जीवों को विबिन तरीकों से प्रभावित करते हैं